हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एथर एनर्जी के new update के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। एथर एनर्जी ने grid 2.0 को लॉन्च कर दिया है। grid 2.0 एक चार्जिंग स्टेशन है जहां से आप अपनी चार्जिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर को चार्ज कर सकते हैं। इसका पहले वाला मॉडल, जो पुराना वाला मॉडल था, वो ग्रिड था और grid 2.0 एक नया वाला मॉडल है। तो ग्रिड से grid 2.0 को काफ़ी रफ एंड टफ और काफ़ी मॉड्यूलर टाइप का बनाया गया है। इसका जो अगर ये ख़राब भी होता है तो इसको काफ़ी आसानी से रिपेयर भी किया जा सकता है। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट भी है जो कि आपको आगे वीडियो में जानने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपकी इलेक्ट्रिक स्कूटर में कोई सॉफ्टवेयर अपग्रेड का ऑप्शन आता है तो आप जब grid 2.0 के पास जाएंगे, आप अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर को चार्ज करेंगे तो यहाँ से आपको जो अपडेट है, Software Update है, उसको भी अपडेट कर दिया जाएगा। ये सबसे बड़ा बेनिफिट है। और अगर इसके बात करें grid 2.0 में, तो ये OTA update का सपोर्ट तो करता ही है, साथ ही 24 घंटे ये कनेक्ट रहता है अपने मुख्य न्यायालय से, तो जहाँ मेन सेंटर है वहाँ से ये 24 घंटे अपडेट रहता है, कनेक्ट रहता है। तो अगर इसमें कोई भी खराबी या कोई भी अपडेट है तो वहाँ पे अलर्ट चला जाता है मेन स्टेशन पे। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट है। और इसके और भी बेनिफिट के बारे में बात करें तो इसको रफ एंड टफ बनाया गया है। ये अधिकतम तापमान तक भी ये रह सकता है और ये सभी मौसम के लिए ये बेटर बनाया गया है। मतलब बारिश हो, धूप हो, गर्मी हो, कोई भी हो, ठंडा हो, ये रफ एंड टफ बनाया गया है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा इसमें और बेनिफिट देखें तो grid 2.0 है, ये आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देता है। जो ग्रिड था उससे ये डबल आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देता है grid 2.0। मतलब आप जब अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर को चार्ज करेंगे grid 2.0 से, तो ये सबसे बहुत जल्दी ही आपके इलेक्ट्रिक स्कूटर को फुल चार्ज कर देगा। और यहाँ पे मेन और एक इसका जो अपडेट है जो कि है ये कि ये जो grid 2.0 है ये तो टू व्हीलर को चार्ज करेगा ही, साथ ही ये आप फोर व्हीलर को भी चार्ज कर सकते हैं। मतलब कार वगैरह, जिनका भी इलेक्ट्रिक कार वगैरह है वो भी इसके थ्रू चार्ज करवा सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा खासियत है इस grid 2.0 का Ather Energy की तरफ से, जो कि लॉन्च किया गया है। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने बताया कि 21 शहरों में उन्होंने अभी तक 215 चार्जिंग पॉइंट लगा दिए, चार्जिंग स्टेशन लगा दिए हैं। और ये आने वाले 2022 के एंड तक 500 जगह पे ये चार्जिंग पॉइंट grid 2.0 को लगाने वाले हैं। और यहाँ पे देखें तो लगभग आप मान के चलिए कि 200 जो चार्जिंग पॉइंट लगाए गए थे वो ग्रिड के लगाए गए थे, जिसमें जो पुराना वाला मॉडल था। बट अब 215 के बाद जो है वो लगभग आप मान के चलिए कि grid 2.0 को ही लगाया जाएगा, जो कंपनी अभी बता रही है। यहाँ पे कंपनी ने यह भी बताया है कि वो आने वाले कुछ टाइम में हर एक 4 किलोमीटर पे अपना एक चार्जिंग स्टेशन, चार्जिंग पॉइंट लगाने वाले हैं, जहां से कोई भी टू व्हीलर या कोई भी फोर व्हीलर इलेक्ट्रिक आप चार्ज कर सकते हैं।
और, और अगर इसके कोई और अपडेट के बारे और भी अपडेट के बारे में बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे बताया है कि अगर आप इसका कोई आपके पास इलेक्ट्रिक स्कूटर है या एथर एनर्जी की या किसी का भी, तो अगर आप इनके चार्जिंग स्टेशन पर जाते हैं तो इस साल के एंड तक, मतलब दिसंबर 2021 के एंड तक आपको कोई भी चार्ज नहीं लगेगा अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करवाने में। मतलब आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर या इलेक्ट्रिक कार को चार्ज करवा सकते हैं एथर एनर्जी के grid 2.0 या ग्रिड से। तो ये कुछ अपडेट है। कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी करोड़ रुपए भी खर्चा कर रही है, जिसमें आप मान के चलिए 650 करोड़ रुपए कंपनी निवेश करने की तैयारी में लग चुकी है। तो ये कुछ अपडेट आ रहा है, अ, एथर एनर्जी की तरफ से चार्जिंग पॉइंट को लेकर। तो आप मुझे कर-, बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर के न्यू अपडेट के बारे में भी जानना है तो आप मेरे वीडियो पे चेकआउट कर सकते हैं, उसके बारे में भी मैंने लेटेस्ट अपडेट वाला वीडियो बनाया हुआ है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए राइड विथ बाइक।